रिसेंटली आपने एक नया iPhone परचेज़ किया है और आप अपने Android से अपना WhatsApp का डेटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आपको ये पता ही होगा कि WhatsApp जो है वो इनबिल्ट फीचर देता है हमें डेटा ट्रांसफ़र करने का। लेकिन ये जो प्रोसेस है काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, बहुत लोगों को ये इस प्रोसेस के बारे में नहीं पता है कि हमें अपना WhatsApp का डेटा कैसे ट्रांसफ़र करना है फ्रॉम Android to iPhone. तो चलिए आज की इस वीडियो में हम यही सीखते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं AbhiTechy. और बिना देरी किए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं कि अपना Android से जो भी WhatsApp डेटा है वो हम कैसे अपने iPhone में ट्रांसफ़र करेंगे। अपने Android फ़ोन से WhatsApp Chats या फिर WhatsApp डेटा को iPhone में ट्रांसफ़र करने के लिए हमें सबसे पहले अपने iPhone को फैक्ट्री रीसेट कंडीशन में लाना होगा, ताकि हम अपना जो WhatsApp Chats है वो आसानी से ट्रांसफ़र कर सके Android से iPhone में। जो कि ये प्रोसेस है वो कंपलसरी है। तो अपने iPhone को रीसेट करने के लिए अगर आपने अपने iPhone का सेटअप कर लिया है और आप उसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसको रीसेट करने के लिए आपको सेटिंग्स में चले जाना है और उसके बाद फिर जनरल और उसके बाद स्क्रॉल करके ट्रांसफ़र और रीसेट iPhone वाला ऑप्शन जो है उसको सिलेक्ट कर लेना है और फिर यहाँ से erase all content and settings पे टच करना है। आपका iPhone रीसेट होने के बाद कम्प्लीटली पूरी तरह से नया हो जाएगा और उसके बाद आप प्रोसेस में आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं। आप अपने Android फ़ोन से अपना WhatsApp का चैट्स या फिर उसका जो भी डेटा है वो आप अपने iPhone में ट्रांसफ़र करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। तो चलिए प्रोसेस में हम आगे बढ़ते हैं। iPhone को रीसेट होने के बाद आप जैसे ही अनलॉक करेंगे तो अनलॉक करने के बाद आपको ये सेटअप प्रोसेस में आपको अपना iPhone दिखेगा। आपको यहाँ से अपने iPhone को सेटअप कर लेना है, लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिए, रीजन सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद यहाँ से आपको सेटअप मैनुअली वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद यहाँ बहुत सारे ऑप्शंस दिए गए हैं जहाँ से कि आप अपना डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं, इंपोर्ट कर सकते हैं अपने iPhone में। लेकिन हमें अपने Android से WhatsApp Chats को ट्रांसफ़र करना है अपने iPhone में, तो इसलिए जो यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन है मूव डेटा फ्रॉम Android, ये वाला ऑप्शन हम सिलेक्ट कर लेंगे। सिंपली गूगल प्ले स्टोर में जाकर सर्च करके डाउनलोड कर लूंगा move to iOS अपने फ़ोन में। डाउनलोड करके इंस्टॉल करने के बाद आपको सिंपली इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको वन टाइम कोड यहाँ पे इनपुट करना होगा सिक्स डिजिट वाला। लेकिन ये जो कोड है हमें मिलेगा कहाँ पे, उसके लिए हम अपने iPhone पे जाएंगे और iPhone में जाने के बाद हम करेंगे यहाँ सिंपली कंटिन्यू पे टच। तो इस कोड को आपको अपने Android फ़ोन में इनपुट करना है। यहाँ पर आपको यहाँ से WhatsApp सेलेक्ट करना है। आप जैसे ही WhatsApp को सिलेक्ट करेंगे आपको मूव चैट्स टू iOS का एक ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे आपको नीचे स्टार्ट वाले बटन पे टच करके उसके बाद फिर ऑलमोस्ट डन का मुझे एक यहाँ पे पॉपअप मिला, मैं यहाँ पे नेक्स्ट करूंगा। नेक्स्ट करने के बाद फिर से कंटिन्यू करना है और कंटिन्यू करने के बाद मेरा जो WhatsApp का चैट्स है वो यहाँ पे ट्रांसफर होना मेरे फोन में शुरू हो चुका है। मेरा जो WhatsApp का डेटा है वो अब मेरे Android फ़ोन से iPhone में ट्रांसफर हो चुका है।
आप जैसे ही अपने WhatsApp को सेटअप करेंगे आपको फिर से एक ऑप्शन दिखेगा move chats from Android. Simply आपको यहाँ पे स्टार्ट कर देना है और स्टार्ट करने के बाद परमिशन के लिए पूछा जाएगा, फिर वो कर देना है और उसके बाद आपका जो चैट्स है वो यहाँ पे इंपोर्ट हो जाएगा। तो जैसा कि मेरा जो WhatsApp Chats है वो यहाँ पे आ चुका है। मैं इस चैट को ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि जो मैंने यहाँ पे टेक्स्ट किया हुआ था या फिर जो इमेज मैंने सेंड करी हुई थी वो भी इमेज के साथ मेरा जो चैट है वो इसमें इंपोर्ट हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप इन स्टेप्स को फॉलो करके अपने WhatsApp Chats को Android फ़ोन से iPhone में कंप्लीटली ट्रांसफर कर सकते हैं, वो भी बिना किसी पैसे को खर्च किए हुए या फिर थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का इस्तेमाल किए हुए।